दोस्तों आप सभी का स्वागत है current affairs funda के यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे विषय के ऊपर चर्चा करने वाले हैं जो आपकी competitive exams हैं, प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, इसमें आपको सक्सेस तक दिलवाने में बहुत ज़्यादा इसका महत्व होने वाला है। तो दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे newspaper के बारे में। आप इस वीडियो को एंड तक देखिए, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी, क्योंकि आपको जो इसका मेन क्रक्स है वो तभी समझ में आएगा जब आप हर एक पॉइंट को अपने जीवन में इंप्लीमेंट करेंगे। इसके लिए लेकिन आपको पूरी वीडियो देखना पड़ेगा। ओके, तो मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग हैं जिनके मन में ये भय रहता है कि यार इंग्लिश में कैसे अच्छे नंबर लाएं, इंग्लिश कैसे पास होगी, इंटरव्यू में क्या पूछा जाता है, ठीक है, करंट अफेयर्स कहाँ से पढ़ें। ये सारी चीज़ें दोस्तों आपकी केवल एक सिंगल चीज़ से पूरी होती हैं जिसको हम कहते हैं अपना newspaper. ठीक है, हम यहाँ पर दोनों की बात करेंगे, इंग्लिश newspaper की भी और हिंदी newspaper की, क्योंकि आप ये ध्यान रखें कि बैंक एग्जाम्स होते हैं, एसएससी एग्जाम्स होते हैं, रेलवे के एग्जाम्स होते हैं और स्टेट लेवल के एग्जाम्स होते हैं। उन सब में जो आपका newspaper है वो बहुत ज़्यादा दोस्तों अपना रोल निभाता है। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको एक शानदार कोट के साथ बताना चाहूँगा, you get what you work for not what you wish for. मतलब दोस्तों सीधा सीधा सा है कि हमें कोई भी काम को अगर करना है, ठीक है, तो हमें उसके लिए रूट लेवल पर काम करना पड़ेगा, तभी हमें उसका रिजल्ट दिखाई देगा। हम ख्याली पुलाव अगर बनाएंगे, सोचेंगे, तो उसमें कोई भी रिजल्ट कभी नहीं मिलता। ठीक है, तो आपको you get what you work for, तो जो आपको मिलने वाला है, जो आप काम करोगे उसकी वजह से आप अचीव कर पाओगे। ठीक है, लेकिन अगर आप केवल सोचोगे, एकमात्र इच्छा से ही सोच लोगे कि यार मुझे इंग्लिश अपनी इंप्रूव करनी है, काश मेरी इंग्लिश अच्छी हो जाती या फिर काश मैं इंटरव्यू में पास हो पाता, तो ये सारी चीज़ें जस्ट एक स्वप्न की तरह रहेंगी। ठीक है, तो हमें क्या करना है कि हर एक चीज़ को इम्प्लीमेंट का जो कैसे इंप्लीमेंट करना है वो मैं आपको तरीके तो बता सकता हूं, लेकिन आपको करना आपको ही है। ठीक है, तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं newspaper के अपने टॉपिक को। तो पहले आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि ये जो newspaper है इसके फायदे क्या होते हैं। ठीक है, newspaper के फायदे, ठीक है, तो ये मैं बाइलिंगुअल थोड़ा सा लिखने वाला हूं, तो ध्यान से आप समझने की कोशिश करना। देखो, newspaper के मेरे हिसाब से फायदे चार से पांच होते हैं। पहला जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये होता है कि जिस चीज़ से आपको डर लगता है, ठीक है, आपकी जो इंग्लिश है वो और भी ज़्यादा दोस्तों इंप्रूव हो जाती है, आपकी इंग्लिश इंप्रूव होती है अगर आप डेली बेसिस पर newspaper फॉलो करते हैं। दूसरा जो सबसे बड़ा फायदा होता है वो ये होता है कि जो जनरल अवेयरनेस है, ठीक है, जनरल अवेयरनेस है और जो आपका करंट अफेयर्स वाला सेक्शन है वो दोस्तों इंप्रूव होता है। ठीक है, अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे होता है, क्या पढ़ना होता है, किस तरीके से पढ़ेंगे, कौन सा newspaper पढ़ेंगे, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तीसरा जो मेन पॉइंट है वो ये है कि अगर आप किसी बड़े एग्जाम के लिए तैयार कर रहे हैं तो आपका एक डिस्क्रिप्टिव वाला सेक्शन होता है, डिस्क्रिप्टिव टॉपिक, ठीक है, वो आपका इस newspaper से क्लियर होता है। एक आपका होता है इंटरव्यू, साक्षात्कार, ठीक है, तो इंटरव्यू के लिए जो आपकी समझ होती है, वो जो डेवलप होती है, वो दोस्तों कहीं ना हद तक जो है आपके newspaper से होती है। तो देखो, इतने सारे तो newspaper के हमें फ़ायदे देखने को मिलते हैं। ठीक है, आप इसको नोट भी कर लें साथ में। अब मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ कि आपको newspaper जो है ये किस तरीके से पढ़ना है, ठीक है, कितने घंटे पढ़ना है और उसमें से क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है, और कौन सा न्यूज़पेपर हमें फॉलो करना है। तो न्यूज़पेपर में आपका पहला सवाल ये होता है कि हमें कौन सा न्यूज़पेपर, ठीक है, कौन सा न्यूज़पेपर हमें फॉलो करना है। एक आपका मन में ये सवाल आता है कि कितने घंटे लगेंगे, ठीक है, कितने समय हमें पढ़ना है, कितने टाइम देना है न्यूज़पेपर पढ़ने के लिए, ठीक है। और एक आपके मन में सवाल आएगा हमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है, क्या-क्या हमें पढ़ना है, ओके। और रिसोर्सेज की बात हम करेंगे कि न्यूज़पेपर आपको ऑनलाइन मिल जाते हैं, ठीक है, उनकी बात भी हम यहाँ पर करेंगे। तो देखो, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि न्यूज़पेपर को किस तरीके से आपको पढ़ना है और उसके अंदर क्या चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। तो देखो, कोई भी न्यूज़पेपर, अभी मैं बात कर रहा हूँ, पहले मैं आपको छोटी सी एक लिस्ट बता दे रहा हूँ जो लोग इंग्लिश न्यूज़पेपर के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। देखो, इंग्लिश न्यूज़पेपर के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा द हिंदू, ये अपने आप में बेस्ट है। अगर ये इन द केस आपको नहीं मिल पाता है, वैसे तो ऐसा कोई एरिया नहीं जहां ना मिल पाए, आप इसका ऑनलाइन जो वर्जन होता है वो आप ले सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन वेबसाइट पर जाकर सब्सक्रिप्शन ले लो, डेली बेस पर आपको पाँच छः बजे के आसपास में न्यूज़पेपर वेबसाइट पर आ जाता है, आप पीडीएफ लॉगिन करके इसकी पीडीएफ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। अभी हम बात करेंगे कि ऑनलाइन पढ़ना चाहिए ऑफलाइन, इसकी उपयोगिता भी मैं आपको बताऊंगा। दूसरा जो न्यूज़पेपर है वो है आपका इंडियन एक्सप्रेस, ठीक है। तो ये जो न्यूज़पेपर की मैं बात कर रहा हूँ ये है आपका इंडियन एक्सप्रेस, ठीक है। अब ये भी आपकी अवेलेबिलिटी रहती है कि आप कहाँ पर हैं। लाइक अगर दिल्ली रीजन की बात करूँ, नोएडा यहाँ पर आता है आपका, इलाहाबाद में भी आपको मिलता है, ठीक है, और भी मुंबई वगैरह वहाँ पर भी ये काफ़ी जगह आपको ये मिल जाएगा, वरना आप ऑनलाइन भी इस न्यूज़पेपर को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। जो लोग सोचना चाह रहे हैं कि क्या हिंदी न्यूज़पेपर हमें कौन सा पढ़ना है और क्यों पढ़ना चाहिए, उसकी बात हम करेंगे। लेकिन हिंदी में मैं आपके लिए दो बहुत अच्छे न्यूज़पेपर बताना चाहूँगा। एक आपका आता है दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण, ठीक है, इसका आपका है राष्ट्रीय संस्करण, ठीक है, नेशनल न्यूज़पेपर जो आता है। एक आपका आता है दैनिक भास्कर, ठीक है। इन दोनों में से आपको अगर मैं आप कहेंगे पहले कौन सा लेना है, ठीक है, मतलब देखो अगर आपको दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण मिल जा रहा है, ये ऑन डिमांड मिलेगा, ऐसा नहीं कि जो अखबार वाला आता है वो इसको हर घर में डालता है। अगर आप इसकी रिक्वेस्ट करोगे तब आपको ये न्यूज़पेपर मिल जाएगा और शायद पाँच सात आठ रुपए का ये आता है, ठीक है। तो एक चीज़ आप ये ध्यान रखना कि जो दैनिक भास्कर अगर ये नहीं मिल रहा है तो आप दैनिक भास्कर को लेकर भी हिंदी में अपनी चीज़ें जो है पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब ये तो आपको पता चल गया कि न्यूज़पेपर कौन से हैं, किसकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है। अब इनके अंदर पढ़ना कितना है, क्या-क्या पढ़ना होता है, ठीक है। तो देखो एक चीज़ होती है दोस्तों एडिटोरियल, एक चीज़ होती है एडिटोरियल जिसको हम लोग हिंदी वाले न्यूज़पेपर में संपादकीय पेज कहते हैं, ठीक है, जहां पर जो संपादक होता है वो अपने विचार व्यक्त करता है किसी भी जनरल टॉपिक के ऊपर, ठीक है। तो आप एडिटोरियल को कितना समय देंगे, आपको नियर अबाउट 30 मिनट इसको देने हैं, अगर आप इंग्लिश में पढ़ोगे तो 30 मिनट आपको लग जाएंगे। हिंदी में अगर आप एडिटोरियल पढ़ोगे तो लगभग 15 मिनट में आप इसको खत्म कर सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इंग्लिश में अगर आप एडिटोरियल को पढ़ते हो तो कहीं ना कहीं पर दो महत्वपूर्ण एडिटोरियल जो है वो आप कवर करोगे, ठीक है। जैसे द हिंदू में भी आता है, इकोनॉमिक टाइम्स में भी आपका आता है, ठीक है, और आपका द इंडियन एक्सप्रेस इसमें भी एडिटोरियल आता है। तो आप इसको जब पढ़ोगे तो इसको पढ़ना ही नहीं है, साथ में इसकी वोकैब को भी नोट करना है और जो इसके विचार है, जो इसकी अंडरस्टैंडिंग है, उसको हमें समझना है, ठीक है। उसका उपयोग आपका होता है एक तो डिस्क्रिप्टिव में, ठीक है, दूसरा आपकी अवेयरनेस में, तीसरा जो है आपके इंटरव्यू के हिसाब में, ठीक है। इन तीनों चीज़ें जो हैं दोस्तों ये आपकी एडिटोरियल से लिंक्ड होती हैं, क्योंकि जब आपका व्यू पॉइंट क्रिएट होता है, मतलब किसी भी टॉपिक के बारे में जो आपका परसेप्शन जनरेट होता है वो आपका इस एडिटोरियल वाली चीज़ से होता है, ठीक है। इस एडिटोरियल के अलावा भी मैंने जैसा आपको बताया कि आप 30 मिनट आराम से यहाँ पर इस वाले सेक्शन को देंगे। देखो इनिशियली स्टार्टिंग में जब आप सीख रहे होंगे तो एक महीने से तीन महीने के बीच का जो टाइम होगा उसमें आपको नियर अबाउट यही टाइम लगेगा। बाद में ये 30 मिनट रिड्यूस होकर कहीं ना कहीं पर दोस्तों आपका 20 मिनट और 15 मिनट रह जाएगा, ठीक है। आप फिर तो थोरली रीड करेंगे और उसको खत्म कर देंगे। स्टार्टिंग में जब आप स्टार्ट करोगे तो 30 से 45 मिनट भी लगेंगे। और मैं तो यही कहूँगा कि आप ज़बरदस्ती ट्राई करें, आप ये सोचें कि मुझे एनी हाउ पढ़ना है, मुझे नहीं समझ में आ रहा है कोई बात नहीं, मुझे रेगुलर मोमेंट बनाना है, डेली बेसिस पर पढ़ना है। 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन आप डेली ट्राई करोगे, जब आपका इकतीसवां दिन ट्राई होगा दोस्तों तो आपको अपने आप चीज़ समझ में आने लगेगी कि बेसिकली ये होता क्या है, क्या फ्लो है, क्या-क्या चीज़ें इसमें आ रही हैं, टॉपिक कैसे पूछा जा रहा है, ठीक है, किस टॉपिक डिस्कस कैसे जा रहा है, क्या-क्या इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। जब तक आप सेल्फ अपने आप से खुद से एनालिसिस नहीं करोगे, क्योंकि देखो जब हम किसी चीज़ के ऊपर रिसर्च करते हैं खुद से तो हम उसको बहुत डीप में जाकर देखते हैं, खोजते हैं, तब हम जाकर वहां पर कुछ पॉइंट नोट करते हैं। लेकिन अगर आपको कोई दूसरा बंदा आपको एडिटोरियल पढ़ा रहा है तो दैट मीन्स कि वो अपने व्यू पॉइंट से उसको जो है एक्सप्लेन कर रहा है, उसको एनालाइज कर रहा है और वो आपको समझा दे रहा है। लेकिन वही काम अगर आप खुद से ट्राई करोगे तो आप उससे अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। हर एक पर्सन अपने आप में यूनिक होता है, इस चीज़ को दोस्तों ध्यान में जरूर रखना। अब मैं आपको बता दूं कि न्यूज़पेपर में एडिटोरियल के अलावा दूसरी कौन सी चीज़ आपको पढ़नी है जो इंपॉर्टेंट आपके पेजेस होते हैं। देखो हमें नेशनल न्यूज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। नेशनल न्यूज़ में मैं आपको बता दूं कि सपोज कर लो कि अगर कोई एक स्टेट है वहां के गवर्नर अपॉइंट हुए तो आपको वो न्यूज़ देखनी है, ठीक है। अगर मैं बात करूं कहीं पर कोई एक नेशनल पार्क की न्यूज़ आई है, वो चीज़ आपकी इसमें आएगी। कहीं पर कोई फेमस पर्सनालिटी है, ठीक है, उसका निधन हो गया, वो चीज़ दोस्तों आपकी आएगी, ठीक है, जिसको हम ऑबिचुरी बोलते हैं।
किसी पर्सन का अपॉइंटमेंट हो रहा है, तो ये चीज़ें आपकी नेशनल newspaper, इंटरनेशनल न्यूज़ में आती हैं, ठीक है। तो नेशनल हो गया, इंटरनेशनल हो गया, ये दो पेजेस को हमें गो थ्रू करना है। इसके बाद आपका एक होता है पेज बिजनेस वाला, ठीक है, बिजनेस इकोनॉमी वाला। बिजनेस इकोनॉमी से हमें ये पता चलता है कि जब हम कभी भी इंग्लिश के पेपर को अटेम्प्ट करते हैं, वहाँ पर जो रीडिंग कंप्रहेंशन आता है वो दोस्तों कई हद तक हमारा इकोनॉमी बेस्ड होता है। तो अगर आप पहले से ही बिजनेस और इकोनॉमी बेस्ड के पैसेज आर्टिकल आप न्यूज़पेपर से पढ़ोगे तो जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है वो दोस्तों क्रिएट होगी, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हमें कोई भी टॉपिक को समझना है तो पहले हमें उसका बेस समझना पड़ता है। तो किसी भी एग्जाम में इंग्लिश के सेक्शन का जो बेस है वो न्यूज़पेपर से निकलता है, ठीक है। तो हमें बिजनेस इकोनॉमी न्यूज़पेपर को पढ़ना है। और एक आपका आता है खेल जगत, जिसको हम बोलते हैं स्पोर्ट्स वाला न्यूज़, ठीक है। स्पोर्ट्स वाली न्यूज़ आपको कवर करनी है। मैं ये जरूर कहूँगा कि इन सारी न्यूज़ को कवर करने के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 45 मिनट दो पूरे न्यूज़पेपर को एक से डेढ़ घंटे में अगर आप पढ़ रहे हो, ठीक है। तो जैसा मैंने अभी आपको पीछे बताया कि English section, general awareness, interview के टॉपिक, डिस्कवरी, ये सारी चीज़ें जो है आपकी कवर वहां पर होते हैं, ओके। अब देखो दोस्तों, एक चीज़ के ऊपर हम और यहाँ पर फोकस करने वाले हैं, ठीक है, कि आप जब न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो सबसे बड़ी समस्या आपके पास क्या आएगी, वो ये आएगी कि आपको मीनिंग ही नहीं पता होगा बहुत सारे नए शब्दों का, ठीक है। तो आज के टाइम पर आप सभी लोग, मोस्ट ऑफ द पर्सन, अगर मैं बात करूं 10 में से लगभग 70 से 80 लोग जो है वो क्या करते हैं, एंड्रॉयड का मोबाइल उनके पास होता है, वो एक कोई भी ऐप स्टोर पर, प्ले स्टोर पर जाएं और वहां से कोई भी एक वोकैब का ऐप डाउनलोड कर लें, ठीक है। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो हाईली रेटेड हैं एप्लीकेशन उनको ट्राई करें जिसमें आपकी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाए, आप इसको यूज़ कर लें। ऐसा नहीं कि मतलब एक ही आपको यूज़ करना है। अगर आपको लग रहा है कि यार दो से मेरे चीज़ें पूरी हो रही, क्योंकि आप ऐसा नोट करें, ऐसा जो है एप्लीकेशन इंस्टॉल करें जिसमें सिनोनिम्स दिए हों, एंटोनिम्स दिए हों, ठीक है, तो इनसे आपको दोस्तों थोड़ी मदद और भी ज़्यादा मिल जाएगी, ठीक है। तो वही जब मीनिंग ही नहीं पता होगी तो फिर उसके लिए हमारे पास ऐप होता है। और जो कुछ लोग ऐसे हो जाते हैं, मतलब जो ऐप वगैरह शायद ना यूज़ करते हो, मतलब नहीं हो उनके पास, तो भाई आज के टाइम पर मैं बता दूं कि जो डिक्शनरी आती है, ठीक है, तो अगर आपको लग रहा है कि कहीं ना कहीं पर जो डिक्शनरी है इससे आपको मदद मिल जाए, अगर आपके पास ऑफलाइन डिक्शनरी रखी है तो आप उसमें पढ़ सकते हैं। वैसे आजकल जो स्टैंडर्ड जो चीज़ें होती हैं, ठीक है, आप उनको गूगल पे सर्च कर लें, ठीक है, अगर आपके पास डेस्कटॉप हो, ठीक है, तो आप अपनी चीज़ों को इंटरनेट पर सर्च कर लें। वैसे मुझे लग रहा है कि मोस्ट ऑफ द पर्सन इनके पास में मोबाइल और ये डिक्शनरी वाला एप्लीकेशन तो दोस्तों हो ही जाता होगा, ठीक है। तो देखो इनसे हमें एक जरिया पता चल रहा है और हमें ये पता चल रहा है कि हमें चीज़ें कैसे करनी है, ओके। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, ठीक है, वो दोस्तों बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि जब कभी भी देखो हमें क्या है कि एक बार अगर हम थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, ठीक है, अगर हमें ऐसा लग रहा है कि यार हम ये काम नहीं कर पा रहे, हमें थोड़ा सा बोरिंग लग रहा है, तो ये कुछ समय के लिए लगेगा, ठीक है। आपको लग रहा है कि कितने समय में हमें न्यूज़पेपर से चीज़ें समझ में आनी स्टार्ट हो जाएंगी या फिर टोटल पूरे प्रोसेस में दोस्तों कितना समय आपको लगने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा क्लियर है कि अगर आप सोच रहे हैं कि एक से दो महीने में आप फराटेदार सब कुछ समझ जाएं तो आप ना तैयारी करें, बेस्ट होगा कि आप इसके बारे में ना ही सोचें तभी बेस्ट होगा, ठीक है। एक दो महीने वाले में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट होगा, बहुत कुछ ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे ही तीन से चार महीने आपने डेली एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे देकर कवर किए तो तीन से चार महीने बाद एक आपका इतना लेवल बन जाएगा कि आपसे चीज़ें सॉल्व होनी स्टार्ट हो जाएंगी। आप आरसी सॉल्व कर लोगे, क्लॉज टेस्ट बना लोगे, ठीक है, आपका व्यू पॉइंट क्रिएट हो चुका होगा। लेकिन दोस्तों जब ये छः से आठ महीने हो जाएंगे तो आपका एक अपना खुद का एक अलग लेवल होगा, ठीक है। आपके लिए जो पहले इनिशियली स्टार्टिंग में जो डर लगता था, ठीक है, वो दोस्तों आपका डर खत्म हो चुका होगा, ठीक है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपको स्टार्टिंग में एक महीने तक ये लगेगा कि यार ये बहुत बोरिंग है, कैसे करूँ, मन नहीं लग रहा है, इसको हटाओ, आज छोड़ देते हैं, ठीक है। लेकिन आपको घबराना नहीं है, ठीक है। देखो चुनौती बहुत बड़ी है, मैं बार बार कह रहा हूँ कि अगर आपको इससे लड़ना है तो कहीं ना कहीं पर आपको डटना पड़ेगा। जब आप टिक कर इससे फाइट करोगे, ठीक है, तो दोस्तों आपको चीज़ देखने को ज़रूर मिलेगी, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आपको खुद बता दूं कि जैसे कभी-कभी हमें ऐसा भी लगेगा कि यार ये न्यूज़पेपर में ये वाली चीज़ का इंपॉर्टेंट है या नहीं है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में आप जज नहीं कर पाओगे, लेकिन आप जब दो तीन चार महीने कर लोगे तो आपको ये पता लगेगा कि कौन सी चीज़ आपकी इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ को आपको स्किप करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको खुद से ही सीखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो जैसा मैंने आपको बता दिया कि कौन सा न्यूज़पेपर फॉलो करना है, क्या करना है, कितना पढ़ना है, किस तरीके से आप करोगे, ठीक है, तो आपको कुछ चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलेंगी। एक और बहुत ज़रूरी चीज़, ठीक है, मैं आपको बता दूं कि हमारी खुद की वेबसाइट है current affairs funda dot com, ठीक है। इस वेबसाइट में हम डेली बेसिस पर जीके अपडेट डाल रहे हैं, जो भी नए अपॉइंटमेंट होते हैं इनको हम डालते हैं, नेशनल लेवल की न्यूज़, इंटरनेशनल लेवल की न्यूज़, किसी को कोई अवार्ड मिलता है वो न्यूज़ यहाँ पर कवर करते हैं, बैंकिंग और फाइनेंस की न्यूज़ यहाँ पर कवर करते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए बुक्स हमने यहाँ पर दे रखी हैं, जो भी जॉब नोटिफिकेशन है इसको हम यहाँ पर पब्लिश करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप नोट कर लो। और मोर के अंदर आप जाओगे तो आपको एमओयू मिल गया, डिफेंस की न्यूज़ मिल गई, ये चीज़ें दोस्तों आपको मिलेंगी, ठीक है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो एक एडिटोरियल वाला सेक्शन है इसको हमने स्टार्टिंग में जो है बनाया था, कई हद तक हमने इसको बनाया, लेकिन हमने बाद में इसको डिसकंटिन्यू किया। लेकिन हम आने वाले टाइम पर इस एडिटोरियल में जो आपका द हिंदू होता है, ठीक है, और आपका इकोनॉमिक टाइम्स होता है, इनको हम कवर करेंगे आने वाले समय में, ठीक है। तो अभी हम इसको स्टॉप कर दिया है, हम इसको नहीं बना रहे हैं, लेकिन हमने बहुत सारी नई चीज़ें करंट अफेयर्स की की हैं, आप इनको देखें। डेली वेबसाइट पर एक बार आप आ जाया करो, शाम तक नोट कर लिया करो। और हाँ, बहुत ज़रूरी चीज़ जिसके ऊपर हमें ज़रूर डिस्कशन करना है कि देखो एक चीज़ होती है कि खुद के नोट्स बनाना, ठीक है।
एक होता है ना कि यार तू अपने नोट्स दे दे, मैं कॉपी कर ले रहा हूँ समथिंग कुछ। आप इस वाली हैबिट को भूल जाओ, क्योंकि जब आप अपने सेमेस्टर एग्जाम देते थे, ठीक है, तब तक तो ठीक था कि हमने अपने दोस्त के नोट्स लिए और उनसे हमने अपना असाइनमेंट पूरा कर लिया या फिर एग्ज़ाम पास कर लिया। आज के समय में दोस्तों बात हो रही है competitive exams की, ठीक है। तो competitive exams में अगर आप दूसरों के ऊपर डिपेंड रहेंगे तो आप अपना जो सिलेक्शन है वो आप जल्दी नहीं ले पाओगे, ठीक है, आपको समय लग जाएगा। अगर जितना आप खुद से एक्सप्लोर करोगे, ठीक है, देखो यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको किसी टीचर की गाइडेंस नहीं लेनी है, ठीक है। टीचर एक शिक्षक है, उससे अगर आप कुछ चीज़ें सीख रहे हो तो वो आपको एडवांस लेवल की चीज़ें सिखा रहा है, दैट मीन्स कि आपकी नॉलेज को बढ़ा रहा है, ठीक है। तो आपको उन चीज़ों को यूटिलाइज करके अपने आप को और ज़्यादा एक्सप्लोर करना है, ठीक है। लेकिन बात हो रही है कि न्यूज़पेपर में एडिटोरियल कौन पढ़ाएगा, न्यूज़ में कितना पढ़ना है, कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये चीज़ें आपको कौन बताएगा। ये चीज़ें दोस्तों जब आप खुद से पढ़ना स्टार्ट करोगे तो आपको खुद पता लगेगा। कहीं पर किसी वेबसाइट पर कोई भी अलग न्यूज़ पढ़ी है, कोई भी डेटा पड़ा हुआ है, तो आपको वहाँ पर फिल्टर करने में आसानी हो जाएगी कि कौन सी चीज़ दोस्तों हमारी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप अच्छी चीज़ों को जो है नोट करोगे, उनको ग्रैब करोगे और जो आपको लग नहीं रहा है उसको आप स्किप कर दोगे। तो सिंपल सी बात है, खुद के नोट्स जरूर बनाएं। और खुद के नोट्स बनाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आपके पास जो आपके रफ पेपर्स पड़े हों, ठीक है। वैसे कुछ लोग के पास जैसे ही आता है माइंड में यार कि खुद के नोट्स बनाने हैं, वो एक बहुत सुंदर सी एक कॉपी लेकर आते हैं, ठीक है, सुंदर सी एक कॉपी लाएंगे या फिर ए फोर साइज का जो पूरा बंडल है वो ले आएंगे, उसमें से कुछ पेजेस निकालेंगे, पंद्रह पेज निकाल दिए, उनको स्टेपलर कर दिया। ये मैनेजमेंट अच्छा है, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको सीखने के लिए इतनी सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट हो। आपके पास पुराने पेपर, रद्दी पेपर्स पड़े हुए हैं, आपकी जो यूज सीट्स हैं जिसमें पीछे का पोर्शन जो है खाली है, ठीक है, आप उनको स्टेपल करके उनको यूज़ करके ले सकते हैं, क्योंकि ये competitive exams हैं, इसमें जितना ज़्यादा आप रफ सीट का यूज़ करोगे, ठीक है, रफली चीज़ों को पढ़ोगे, हटाओगे, ठीक है, उतनी जल्दी दोस्तों आपके नॉलेज दायरे बढ़ेंगे, ठीक है। हमें बहुत ज़्यादा रचका रचका के नोट्स क्रिएट नहीं करने। देखो नोट्स क्या है कि मास्टर साहब बनाते हैं अपने बच्चों के लिए पढ़ाने के लिए, ठीक है, आपको किसी को पढ़ाना नहीं है अभी, आपको क्या करना है, खुद से सीखना है। तो खुद से सीखने के लिए आपने देखा है कि एक छोटा सा जो इन्फेंट बेबीज होते हैं, ठीक है, जब वो किसी चीज़ को सीख रहे होते हैं तो वो कितना ज़्यादा वहाँ पर जो है चीज़ों को फैला देते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, कोई एक इन्फेंट बेबी है, अगर इवन वो सेरेलेक भी खा रहा है तो वो क्या करता है कि बहुत ज़्यादा अपने मुंह के ऊपर लगा लेता है, हाथ में लगा लेता है, इधर उधर काफ़ी सारी चीज़ें जो है वहाँ पर लग जाती हैं, ठीक है। तो आप खुद सीखें, जब कोई बंदा सीख रहा है तो सीखते समय पर बहुत ज़्यादा आपको बिल्कुल फेयर एकदम चमकती हुई चीज़ें नहीं चाहिए, ठीक है। मतलब मेरा कहने का मतलब है जो आपके पास यूटिलिटीज़ अवेलेबल है आप उन्हीं से ही काम चला सकते हैं।
आपको खर्चे करने की कोई भी आवश्यकता दोस्तों नहीं है। मेरा बस यही अभिप्राय है। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और आप इन सारी चीज़ों को अगर एक बार इंप्लीमेंट करोगे तो कहीं ना कहीं पर, चाहे वो आपका रेलवे का एग्ज़ाम हो, चाहे वो एसएससी का एग्ज़ाम हो, ठीक है, चाहे वो आपका बैंक का एग्ज़ाम हो या फिर कोई भी स्टेट लेवल का आपका एग्ज़ाम हो, दोस्तों इतना कुछ करने के बाद छः महीने बाद आप मुझसे एक बार ज़रूर इस वीडियो के नीचे कमेंट करना जब आपके छः महीने पूरे हो जाए कि सर मुझे फ़ायदा ज़रूर मिल रहा है, ठीक है। अगर आप अपने अंदर एक जो है ज्वाला, एक जोत जगा के रखोगे तो कहीं ना कहीं पर आपको रिजल्ट उसका अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। और मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी क्योंकि कोई भी ये चीज़ है कि यार हम कैसे चेंज करेंगे, कैसे हम आने वाले टाइम पर इम्प्लीमेंट करेंगे, तो उसके लिए क्या है, सब कुछ आपको मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। अब एक जैसे बहुत शानदार कोट है कि अगर हम जीत और हार जो है वो आपकी थिंकिंग, आपकी सोच पर निर्भर करती है, ठीक है। अगर आप मान लोगे तो हार हो जाएगी और अगर आप ठान लोगे तो जीत होगी। सीधी सी बात है, अगर आपको सीखना है तो आप इसको गांठ बांध के रख लो कि मुझे इंप्लीमेंट करना है एनी हाउ, कैसे भी करके। और मुझे लग रहा है कि जिसने लास्ट तक वीडियो देखी होगी प्लीज़ नीचे कमेंट जरूर करना ताकि मुझे पता चल जाए कि आपने इस वीडियो से क्या सीखा, ओके, और आपको क्या लगा, नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, ठीक है। और एक चीज़ मैं और यहाँ पर शानदार कोट के साथ इस वीडियो को एंड करना चाहूँगा, stop doubting yourself, work hard and make it happen, ठीक है। आपको अपने ऊपर बिल्कुल संदेह नहीं करना, ठीक है। आपको मैं यहाँ पर समझ रहा हूँ कि आप एक कोरा कागज है, ठीक है। जितना ज़्यादा इसके ऊपर आप मेहनत करोगे, ठीक है, जितना ज़्यादा लिखोगे, जितनी चीज़ों के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करोगे, चीज़ें सीखोगे, उसका उतना ही शानदार रिजल्ट होगा, ठीक है। तो ट्राई आपको करना है और मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आप में से कितने लोग ट्राई करने वाले हैं। नीचे कमेंट करेंगे सर मैं इसको परफॉर्म करने वाला हूँ, इसको मैं डेली बेसिस पर अप्लाई करूंगा। आपको कहीं पर कोई समस्या आएगी आप मुझसे कांटेक्ट करना, मेरा ईमेल आईडी है current affairs funda at Gmail dot com, मैं आपकी वहां पर जरूर मदद करूंगा। सो थैंक यू गाइस इस वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपना प्यारा सा कमेंट देकर जरूर बताएं कि आप क्या करने वाले हैं, आपके अंदर एक जोश जुनून जागा है और आने वाले दिनों में उसका क्या रिजल्ट हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। सो थैंक यू, आप सभी का दिन मंगलमय हो।